हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे potato bites, जो सभी को बहुत ही पसंद आता है, चाहे इसे नाश्ते में बनाएं, चाहे snacks के रूप में खाएं, और बच्चों का तो ये फेवरेट है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। potato bites बनाने के लिए दो उबले हुए मीडियम साइज़ के आलू लेंगे और इन्हें मैशर से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। आलूओं को अच्छे से मैश कर लेंगे, इसमें ज़रा सा भी आलू का टुकड़ा नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो इसे कद्दूकस में भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच चावल का आटा और दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर और अब इन्हें हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको आलू का डो चिपका सा लगे तो आप इसमें तेल भी डाल सकते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए फिर इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले ऐड कर सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चे मसाले नहीं खाते हैं। तो अब इसका अच्छा सा डो बना लेंगे और अब हम इसकी बाइट्स तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक चकला लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। और अब आलू की एक रोटी की जैसे लोई लेते हैं, इस तरह से लोई लेंगे और इसको हाथों से इस तरह से फैला लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम फैलाएंगे इसको और फिर इसके हम छोटी-छोटी बाइट्स काट देंगे। ये देखिए इस तरह से, बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी नहीं काटेंगे, बहुत एक-एक इंच की बस छोटी-छोटी बाइट काट लेंगे। तो अब ये हमारी बाइट कट गई है। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से फोक लेंगे और ऐसे इस तरह से दबा के इसका डिज़ाइन बनाएंगे। ये देखिए, देख सकते हैं आप। बस इसी तरह से हम सारी बाइट्स के डिज़ाइन बना देंगे और अब ये हमारे सारे डिज़ाइन तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए अब इसी तरह से हमारे सारे बाइट्स बिल्कुल तैयार हो गए। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो तेल को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे हाई पे और फिर इसको बिल्कुल लो कर देंगे। और अब सारी बाइट्स इसमें डाल देंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। तो लो फ्लेम पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और फिर ये देखिए बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाएगा कलर इसका, तब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए अब हमारे potato bites बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बिल्कुल कुरकुरे और क्रिस्पी बने हैं। तो देख सकते हैं आप कितने अच्छे और कुरकुरे हमारे potato bites बने हैं। तो जब भी आपका बच्चों का मन करे खाने का, तब भी आप इसको बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। मेरे बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद है और आप भी इसे ज़रूर बनाएं। और मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।